तो यह है दिवाली का व्लोग and I'm sorry यह व्लोग थोड़ा लेट आ रहा है क्योंकि दिवाली के बाद हम लोग बाहर चले गए थे बाहर दूश पर और वहां से आका थोड़ा सा food poison हो गया था हम लोग बाहर जाने में ट्रावलिंग में तो उसके लिए हम medical treatment पे थे husband wife दोनों ही तो थोड़ा मैं लेट हो गई इसको upload करने में तो लेकिन व्लोग में बना चुकी थी voiceover सिर्फ रह गया था तो मेरा मन नहीं था मतलब कि मैं एक व्लोग अच्छा मैंने जो दिवाली शेयर गना चारी थी आप लोग के साथ कैसे celebrate की वो मैं ना डालू तो अब बनी चुका है तो why not share रहती हो थोड़ा लेट ही सही तो let's see मैं दिवाली की यहांपर decoration कर रही हूं देखिगा Leaders. मैंने आपको अपने प्रिछली व्लोग में बताए है इंदिवाली की फूझा में क्या क्या समार हम नोग यूँज करते हैं तो यह सब मैं प्लेट में सजा रही हूं दिवाली के दिन तो यह सब decoration छो दिवाली की में स अगर बती लगती लगती है यह सब मैंने बना कर रेडि कर लिए है तो पूजन में यह भी सभी उज़ाथी कर लिए है और भगवान जी बिठा दिया है थोड़ा बहुत और है वो मैं इसके बाद करने वाली हूँ जो कि end time ही होती है मिठाई और फूल फल रखने होता है बस वही रह गया है बाकि सब त्यारी करके मैं रेडी कर दिये इसके बाद थोड़ी बहुत डेकॉरेशन जो डाइन डेकॉरेशन जो दर हम लोग करती है दिय मैंने इस वाले डेकॉरेशन पीस में लगाया है और यह राथ को बहुत प्यारा जगमगाता है जो दिवाली कि दिन तो यह सुन्दर लगता है अँहर साल में इसको अच्छे इस करने नैए ती ल की राथिक प्रस दाल सकते है और नीचे पानी होता है उपकर से फलाल और मैं दिखाऊंगे रात को इतना सुन्दा दिखेगा इसकी बार नकुल ने कर दी थी फर्माइश में को खानी है मतर की टिकियां तो यहां पर देखिए मैं बना रही है मतर की टिकी नकुल के लिए उनको बहुत चट पड़ा कुछ खाने का बन कर रहा थे तो फटा फट यह यहां पर देखिए बनाई है मतर की टिकियां यह फ्राय हो रही है यह बन गई है हमारी पोदी ने हो धन्या की चटनी और यहां पर रही है इमली की सौट और यहां धाई रही हो चुका है और अनार भी डालने के लिए रही है और यह बन गई है टिकिया और नकुल का रहे थ तो मैंने फटाबर से फोटो क्लिक कर ली तो बहुत सारा काम होता है दिवाली के दिन तो जल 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 दी सब कुछ फोटो लेना या कैप्चर करना थोड़ा मुश्किल होता है तो फिर भी मैंने जितना हो पाया पॉस्बल करा तो यहाँ पर पूजन का टाइम होने जा रहा था तो यहाँ पर पपा और बेटा हो गए है रेडी ट्विनिंग करके एक जैसे कपड़ों में और अध्वी को कुर्ते के कॉलर बिल्कुल पसंने तो उसके लिए राउंडनेक का कुर्ता का कॉलर बनाया और बाप बेटा दोनों रेडी हो चुके थे और यहाँ मैं भी हो गई थी रेडी हम तीनों का ट्विनिंग हमने बनवाया था एक जैसे मट्रियल का मतलब थोड़ा सा कलर चेंज हुआ लेकिन ट्विनिंग करके कच्छी सी ड्रेस हमने प्लान करके बनाया थी तो पूझा के लिए थोड़ा सा टाइम बचा थे थो हमने पूझा बैटकर यहाँ पर फोड़ा सा फोर्टर स्टरेशन कर रहे थे और जैसे ही पूझा का टाइम स्टार्ट हुआ अपना पूझा स्टार्ट तो यहाँ पर देखे हमने कुछ फोटोस क्लिक किय91 और अब हो गया है, पूज़न का टाइम स्टार्ट हो गए चुगा था, तो हमने पूज़न का टाइम स्टार्ट हो गए चुगा था, तो हमने पूज़न का टाइम स्टार्ट कर दिया तो हमने पूज़न का पूज़न का पूज़न का पूरा तरीका होता है, हमारा वो हमने करन हम लोग पूजन कर रहे है हुसके बाद हम लोगों उने फोटोस क्लिक करी पूजन करने के बाद और अद्विक अपना मस्त मذंद उसको फोटो क्लिक करवाने में कोई शूक नहीं है अपने मस्ती में नूबा बाहर है अब और एक प्यारि सी फोटो दे दो तो एक भ्याइसी फोटो दे दो, तो मस्ती में लगा था, मस्ती में देखिए, नो श्माइली, नो श्माइली, तो हम लोग ने कुछ या पर वीडियो और फोटो क्लिक करी, पूजा के टाइम पे, और उसके बाद फिर हम लोग चले थे, आगे दिये जलाने के लिए, तो यह हमारी पूजा के बाद यह लग रहा था, इस तरह से हमारा पूजा का एरिया जो हमने डेकोरेशन किया था, तो इस तरह से हमारी सुन्दर सी मातरानी के पूजा की, हमने मालक्षी माता की अच्छे से पूजन हो गए था, यहां हम दिया आर्थी कर रहे थे, दिपाबली की होती है तो गठा हमने की गठा की उसके बाद हमने आर्थी की चालीसर की मालक्षमी का मंतर जाप किया और हमने इस तरह से पूजा अपनी पूरी फिनिश की तो अब मैं यहां पर आर्थी कर रही हूं कॉपी राइट नहीं आ जाए इसलिए मुझे उसको म्यूट करना पड़ा और हम लोग यहां पर आर्थी पूजन कर रहे थे तो यह इस तरह से हमने कर रहे है और अद्विक मज़े में मस्ती में बैटा है लेकिन वो बहुत पूजा को बहुत एंजॉय करता है जब भी कोई पूजा पार्ट का काम होगा वो बैटा रहेगा ऐसा नहीं कि वो उटके चला जाए है कुछ छेड़ का नहीं करें बहुत ही एंजॉय करता है अद्विक पूजा में तो हम लोग यहां पर सब आर्थियां पूजन कर रहे है तो अद्विक खराम से बैटके हम लोग को सुन रहे हैं एंजॉय कर रहे है तो देखी कितनी सुन्दर डेकोरेशन हुई ह और कितना ही प्यारा माहुल लग रहे है कितना अच्छा सब लग रहा है पूजा में तो इस तरह से हमने अपनी दिवाली की पूजा करी और मातरानी को प्रसंद करने की कोचिश की और जो भी गल्तियां हमसे होगी हो उनके लिए माफी मागी और इस तरह से हमने मातरानी को अपमारे उपर अपनी क्रिपा बनाई रखने के लिए प्रात्ना की और यह देखें यहां पर हो रही है पूजा तो बस इसी तरह से अपने डेकोरेशन करके और जितनी भी जलूरत की चीज़े थी हो जब करके पूजन किया और आर्थी को म्यूट करना पर हां क्योंकि copyright ना आजाए उसका डर बहुत लगा रहता है तो परस यह देखें थोड़ा समय आपको दिखाने की कुशिश कर रही हूँ यह थोड़ा fast forward mood में mood में चला कि आपको दिखा रही हूँ गंटी बहुत तेज तेज से बच रही है देखें क्योंकि काफी अच्छे से हमने पुरा आर्ती किया सारा जाप किया दो तिन आर्तिया होती है वो सब गणीर जी की होती है मालक्षमी जी की होती है इस सब आर्तिया हमने की थी तो यह आर्ति करने के बाद हम लोग ने यहाँ पर पूजा फिनिश की और उसके बाद हम लोग चले थे अपने दिये जलाने के लिए थोड़ी वो चीजे जो मांत मैंने थाली में लगाई थी वो भी चड़ानी होती है वो सब मातारानी पे चड़ाया और यह देखिए इस तरह से पूजा को हमने अपनी संपन किया फिर यह देखिए दिवाली की डेक्रैशन बहुत ही अच्छी लगती है बहुत ही पया ही लगती है फिर हमारे यहाँ एक काई है जो हम करते है मातारानी का जो बíster होता है उस पे हम पान के पते पे चांदी के सिक्की को लगा कर मातरानी की फेस पर लगाते हैं यह पुरानी प्रता है जो मैं बच्पन से देखती हा रही हूँ और मैं भी कर रही हूँ इससे हम मातरानी को अपने घर में आमंतरित करते हैं कि आप हमेशा इसी तरह हमेरे घर में बनी रहें, चांदी के सिख्चे से, उसके उपर लक्षमी गड़ीजी बने होते हैं, तो यह भी नकुल कर रहे हैं, तो यहां पर यह देखिए इस थरह से प्रता को पूर crazy चांदी कासी को मातालानी की फेस्बार लगाया जाता थो उसके पाद हमने दीए हर बार दीपक के साथ खेशन ना हो द्रका दीवाली पर どुमा अठिफ मेंज़्टि है हर बार हो ना तो यह से हमने family pictures और यहां पर हम देखिए family pictures click करवाया दिये के साथ अब कितना कुछ हो रहा है दियों को देखकर और उसके बाद कुछ family पर्ग जलाने के बाद और इनको अपने गरों में लगाया और कुछ decorations दिये देखें मैं दिखा रहे हैं पिता सुन्दा लग रहा है यह दिन में आपको दिखा रही थी कि मैंने candy लगाई थी इनके अंदर यह वही वाला piece है तो यह आद को दिखें किता ही सुन्दा लगता है वही देखें को भी किया डेकोरेट और कुछ दिए मैंने लगाया थे और कुछ दिए नगुल लगा कर रहे है हमारी रंगोली को यह आपको पसंद आई हो यहां पर हमने यह लगाए और फिर मैंने हाउस हेल्प की मदद से कोई बोला कि कुछ दिपक तू भी लगा दे तो हमारी हाउस हेल्प है तो यह भी लगा रही है दिपक और है यह देखें तो हमने अपनी रंगोली को भी लगा कर डेकोरेट किया उसके बाद फिर में इचो हाउस है पर उसकी नहीं नहीं ड्रेसे बड़ी खोश्टी इस सब पहेंड कर तो यह मेरी मेर है जो भी बहुत हैल्प करती है और यहां पर अद्विकौर में फोटो केचवाया थे फिर नक अद्विक पूल और अद्विक बनाए रखे बाहर और दीपक जलाई हां पर और दीपक जला के दोनों साइट पे गेट के हमने अतर रानी को अपने गर में अंतरे किया कि आपाए और हमें आश्री बाद दे हमारे गर कर ने कर बनाय रखे तो यह डेकोरेशन दिया यह सुझतर लगी आउ तो इसके बाद फिर हम लग रंगोली यह प्लास्टिक थोड़ी से रंगोली हैं प्लास्टिक की थोड़ी से रंगोली हमने जोती भी लगाएती है तो यह अद्विक फूल और वहल फूल कलर वाली नहीं चोड़ रहता हैं जो आपने अपने ने ज्रेख जानर चरन मतरानि को दिखाने के लिए रास्ता मतरानी पुरा घर करें और ह jeito पुजा किया था अभी यह वाला एरिया और यहां पर पूजा का पूरा एरिया और बस इसके बाद हम लोग चले अंदर की साइड अपने बेडरूम में पूजा में मातरा निकाए मंदिर है मारा मंदिर को भी अच्छी से पूरा सफाई किया गया था पूरा टेकृरेट किया गया था तो यहां पो शाक माला सब सबके साथ किया फोरो सेशन किया वश्यणाश naming पर दिवाब के सबसे मिले और सबके साथ फोटो सेशन किया फिर अपर अपने घर बम पर इंवाइड और हमने कुछ तइम के साथ सपेट किया बहुत ही मजहँ है बहुत बहुत एंजॉई किया सबके गेँड सब्त टाइमों तो ज़्यादा टाइम तो नहीं लेखें थोड़ी डे के लिए सभी आठी अंकलोग हमारी घर आये थे और सबने बहुत अच्छी हम लोगों ब्लेसिंग्स दी बहुत प्यारी ब्लेसिंग्स दीवाली पर हमने बड़ों की मिल जाती है तो जिनगी ही बन जाती है तो बहुत ही बहुत ही अच्छा लगा हम तीनों को नकल मुझे और अद्वी को कि हमारे बड़े हमनारे घर आये थे और हमको आशिरवाद दिया हम लोग के साथा है इस पैंकिया वो लोग भी बहुत खुश लगए थे और ये देखिए अद्वी की प्यारी दादी ये हमारे फ्लैक में ह तो अद्वी का गर्डन में ना दिखा ही दे तो कॉल करती हैं कभी भी बिल्कुल लस बिल्कुल फामिली मेंबर की तरह है तो अद्वी को क्या करें तो इसके बाद हम लोगो ने फिर पटा की शुड़ानी शूर किये पटा की हम ज्यादा आवाज वाले नहीं चुड़ा त बादी के साथ हम छोटे मोटे वही शागुन के पताकी शुड़ा रहें जा रहें आ थ हूंती हिद गदी को एंजॉआ करना दिखा रहें के लिवा BachLike कैसे होती बहुत हूंत हो दीद बड़ा हो रहें तो दीद दीदर शीर की हो थे क्या होता है आब के से होता हैं तो ही लग वह प्रगे पटा की अलग अलग पैकिंग आ गई हैं वह मैं थोड़ी सभी नहीं लगी तो हमने एकी बॉक्स कोला था फिर दुबारा कोला ही नहीं दो तिक बॉक्स ओर तो फिर फुल जडी ही हैं चला है अद्वी को लग रहा था कि पकड़ने वाला है तो वह बार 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 इसके पास आए जाना था पकड़ने के लिए और हम लोग इसको दूर ले गए नहीं वेटा इसको पकड़ते नहीं इसको दूर से देखते हैं और हमारी हाउसमें हमारी कुछ शीपर वीडियो घना रहे थी हम दो पोसे दे रहे थे और अद्वी को एंजॉइ करने करें बता रहे थे विटू ऐसे एंजॉइ करते इसको तो अद्वी की खूब एंजॉइ कर रहा है यह देखे मेरा प्यारा सा लड़ू को पाल पापा की साथ ट्वीनिंग करता हुआ और फिर यह हो गई पटाके ही हमारी फुल जड़ी करते हैं हमने हापी दीवाली वेश किया हापी दीवाली तो अभी नेक्स हम दूसरा स्लॉट लेने वाले है तो यह देखे बहुत सारे हमने पाटाके नहीं थे बच्चों के साथ वाले डाइब सी और जो कलरट वाली थी मैं नगुल को मना कि कि नहीं उसमें दुआ ज्यादा निकलत तो इसे पॉलिशन हो ज्यादा होता हुआए और बचों को हुआ ज्यादा दुगति हो जाती है भाटकों को फोगाम दोगल हमग्तके बच्चों को हुए खिलाण हए प्लिशन दूपके जहाती है यह पर की चाहिए स्कुल पिटाटाे है तो प्लिवाले की श्चुट्या ज अगर कोई नीचे गिर कर पट नहीं बोले तो उसको पापा से स्माश करते हैं वो भी करता है यह देखो मैं भी कर दूँगा छोटा सा पच्चा और बिल्कुल नहीं करता है तो अध्री को अध्री के बाद तक रोज एक एक तो दो डबियां फोड़ी है आध्री के बाद बाद लिए नहीं है कोई चिंडारी नहीं है जस पट सेवार होती है चोटी सी है और इस सेफ तो एक एक नहीं अध्री को पांच पांच शेचे हां में लेता है और एक सा नीचे फिक देता है आध्री के पापा मेरे ओपर फिक रहेते है में साइड में तोड़ा सा तो मुझे थोड़ा दख लगता है पटाको से मुझे सबसे सबसे पसंद है फुल जड़ियां I love फुल जड़ियां यह देखिए सबसे बेस्ट है दिवाली के लिए मतलब रोशन करके बिना साउंड और जगमगाती हुए दिवाली फुल जड़ियों से पैस्ट और क्या ही हो सकता है बच्पन में जब पापा अनार जलाय फुल जड़िया और एक चक्री आते गोल-गोल गोंते थी हम उसके बेस्ट क्या ही हो सकता है मुझे तो बहुत ही पसंद है मुझे बहुत बड़े-बड़े बम पटाके नहीं पता पसंद और एक वो जो शोर्स आते है आजकल जो आया लगे मुल्टिपल शोर्स स्काई में जाके रॉकिट की तरह जिस पर में रॉकिट होता था अब मुल्टिपल शोर्स आने लगे मुझे वो भी बहुत ही पसंद है तो मतलब अनार मतलब जगमगाता हूँ आसमान या जमीनों बस वही चाहिए ना दुवा पॉल्यूशन किसको अच्छा लगता है ना और आवाज जिससे किसी को दुख पोचे परिशानी पोचे ऐसी खुशी भी क्या खुशी ना तो यह देखें यहाँ पर हम लोग वही अपना फुल जड़ियों के साथ एंजॉई कर रहे है और दिवाली में हमने बस फुल जड़िया और थोड़ी सी जगमातनी चीज़े इने के साथ हम लोगों पनी दिवाली को एंजॉई किया ना कुल ने भी फुल जड़ियों के साथ एंजॉई किया कुछ पोजेश मेंने उनके भी लिए और बस दिवाली को हमने श्रसे खुब चलिब्रेट किया खुब एंजॉई किया खुब मजाया जगमाती हुई लाइटिंग लगाए तो हम लोगों ने, दोनों ने मिलकिया रोओ, वह पिंचर बिली थी और फिर हमने अदविक के साथ भी पिंचर क्लिक करी क्योंकि अब हमाँ इससाथ अदविक भी है जिंदगी में और जो हमाँ इस जिंदगी की खुशियों को दूग ना कर देता है तो यहां पर मैंने वो चुपके से नहीं आउसमेंट को बोला कि तो वीडियो बना मैं उनको सप्राइज गिव देती हूँ तो अद्री के पापको बिल्कुल नहीं पदा था क्योंकि बीच में एक घंटे के लिए टिकिया का कर सो गए थे अद्री के पापा अद्री के पापा अद्री को रात को क्रेंकी हो जाता कर नहीं सोय तो तो मैंने उसको सुला दिया था तो अद्री के पापा भी सो गए थे और फिर मैंने उनको दिया बेलाविटा बेलाविटा का पर्फ्यूम और खुश हो गए इतना खुशों कि तुने कम बंगाया, कहां से आया, मेरे साथ तो साई शॉपिंग की है, उस टेम तो तुने कभी नहीं लिया, ये कम आया, तो अरीकिये पापा का कुछ ऐसा रियाक्शन था, जो देखका उनको, उनको, मतलब, इतने अच्छे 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 प्रफ्यू अच्छे अच्छे बंगाया, उनका फेवरिट परफ्यूम, अर लब जो हमारी वेश लेस में, जो हमने पर्चेजिंग लिप्स में, शॉपिंग लिए ता, तो ये लिया, उनको बहुत ही अच्छा लगा लगाने के बाद, तो बहुत ही खुश हो गए, वाँ, वाँ, तो भुशे हो पर बहुत हो को काुश है, वाँ दो पाद पल्चे हों, तो ने बहुत ही अच्छे वी होटा इन्तव के लिए टे लिए, जो बहुत ही पहसंद हैं, जो बैचे हैं, तीन साल तक उनको बट पसंद आएगा, तो नको रूमने मिलके, दोनों और ने अद्वी को रहा है कि आप बोड़े खोल के दो बबा ऐसे थोड़ी चलेगा तो आपने लिए लेकर रहा हूँ एक्टिंग करो थोड़ी सी कि आप मेरे लिलाए हो तो मैं यहां थोड़ा एक कर रही हूँ तो मैं यहां थोड़ा एक कर रही हूँ तो मैं यह इसका रिविव आप लोगो ज़रूर बताऊंगी अपनी गार की तो इसके लिए मैंने नगो को थैंक यू क्यू हो तैंक यू सो माई-समद, आपने मेरे ले तुप यह फे उनेफील को तो यहां पर हम लोग यह से थियू लोगा करें। पर जो इस लौक को देख रहे हैं, उनके उपर भी अपनी क्रिपब बनाए रखे, और Happy Diwali, आयो, आप सब की Diwali अच्छी रही हो, Thank You